हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी एग्जाम HELPER में। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं जो है अपना IBPS Clerk 2020 का स्कोर कार्ड आपको दिखाने वाला हूं, जिससे आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा कि किस तरह का जो है लेवल रहता है, क्या कट ऑफ जाती है और किस किस तरीके से जो है आपका रिजल्ट बनता है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम जीके के क्वेश्चन और जनरल अवेयरनेस के कंप्यूटर के क्वेश्चन जो है आपके लिए IBPS Clerk mains के लिए लेके आने वाले हैं। ठीक है, तो आपको दिख रहा होगा रीजनिंग का लेवल क्या रहा था। चलो तो चलिए, ऐसा मैंने क्यों लिखा है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए ये फ्रेंड्स मेरा है, आपको ऊपर दिख रहा होगा, ये देखिए C R P clerks tenth करके, अभी इलेवंथ आपका निकला है फॉर्म। ठीक है, और ये मेरा टेंथ का है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ये मेरा नाम वगैरह दिख रहा है आपको। ठीक है, मैंने एमपी से भरा हुआ था। ठीक है, मेरा एग्जाम देख लीजिए आप, पाँच बारह दो हज़ार बीस का था, पाँच दिसंबर दो हज़ार बीस में। ठीक है, कैटेगरी मेरी एस सी है। ठीक है, इसके बाद देखिए हम आ जाते हैं स्कोर्स पर कि क्या क्या मुझे स्कोर्स मिले थे। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको जैसा कि दिख रहा होगा ये इंग्लिश लैंग्वेज है, इसमें आपका तीस नंबर का होता है और न्यूमेरिकल एबिलिटी जो है पैंतीस का और रीजनिंग जो है पैंतीस का होता है। ठीक है, तो देखिए अब मुझे जो इसका मिनिमम कट ऑफ गया था वो गया था इंग्लिश का सिक्स पॉइंट टू फाइव, मेरे आए थे इलेवन। ठीक है, न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी कि मैथ्स का जो गया था वो फोर पॉइंट टू फाइव गया था, मेरे आए थे देखिए ट्वेंटी थ्री पॉइंट टू फिफ्टी यानी कि साढ़े तेईस नंबर आए थे। और फ्रेंड्स जैसा कि आपको
तो फ्रेंड्स जैसा कि आपको मालूम होगा कि IBPS Clerk में प्रत्येक जो सेक्शन होता है उसको ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स जो है अलॉटेड किए जाते हैं, उसी में आपको सब कुछ करना होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब मैं चलिए आपको रीजनिंग का दिखा देता हूँ। तो देखिए रीजनिंग का पैंतीस नंबर का था, मेरे आए थे नाइनटीन पॉइंट फिफ्टी, ठीक है। और देखिए आप कट ऑफ देखिए, मैथ से भी कम कट ऑफ गया है इसका, जो इस जो एक मिनिमम कट ऑफ लाना होता है वो मैथ से भी कम चला गया टू पॉइंट सेवन फाइव। और देखिए मेरे भी नाइनटीन पॉइंट फिफ्टी, यानी कि आप लेवल देख सकते हैं कि रीजनिंग का लेवल क्या रहा होगा। तो मैं फ्रेंड्स बता दूं, रीजनिंग का लेवल काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है IBPS Clerk के एग्जाम में, ठीक है ना। तो देखिए ओवरऑल जो इसका कट ऑफ गया था एससी का एमपी, एमपी से सिक्सटी एट पॉइंट सेवन फाइव गया था, मेरे आए थे फिफ्टी फोर पॉइंट जीरो और मैं क्वालिफाई नहीं कर पाया, बट इस बार मैं डेफिनेटली कर दूंगा, ठीक है ना। तो friends thank you so much, जय हिंद, जय भारत।